अगर आप मिर्जापुर के दीवाने हैं और सीजन थ्री देखकर आपके अंदर ये जानने की आग लगी है कि आगे क्या होगा, तो भाई आपके लिए एक दमदार खबर है। मतलब चौथे सीजन का इंतजार नहीं करना पड़ेगा। अली फजल यानी हमारे गुड्डू भैया ने धमाकेदार अनाउंसमेंट कर दी है। नमस्कार, मैं हूं राजेश और आप हैं मेरे चैनल click4more पर। तो सुनिए, मिर्जापुर के फैंस के लिए बम्पर खुशखबरी। पाँच जुलाई को मिर्जापुर थ्री रिलीज हुई थी और उसमें टोटल दस एपिसोड थे। अब आप सोच रहे होंगे अब आगे क्या होगा, लेकिन चिंता की कोई बात नहीं है। गुड्डू भैया ने बताया है कि अब सीजन थ्री का ग्यारहवां एपिसोड रिलीज होने वाला है। हाँ सही सुना आपने, चार अगस्त को प्राइम वीडियो पर एक वीडियो में गुड्डू भैया बोले, इतना घूर क्यों रहे हो, प्राइम वीडियो के ऑफिस से आ रहे हैं, सीजन थ्री के डिलीटेड सीन निकलवाने गए थे। अब इतना कैलोरी बर्न किया हमारा तो प्रोटीन इंटेक तो तुम्हारे पिताजी थोड़ी करेंगे। पैनी नजर रखो इस बोनस एपिसोड के लिए, देखोगे तो भौकाल मच जाएगा तुम्हारी जिंदगी में, होश उड़ जाएंगे, गारंटी है। और सुनो, गुड्डू भैया ने बोला एक बहुत चर्चित लड़का भी शामिल है इसमें, हम ही उसको मौत के घाट उतारे थे, मतलब डिलीट किए थे, पर बहुत जलवा है उसका, वापस आना चाह रहा है। अब ये सुनकर तो हर कोई सोच रहा है कि munna bhaiya ki bapsi होने वाली है। हाँ वही मुन्ना जो गुड्डू ने मारा था, वही मुन्ना जिसने पहले सीजन में गुड्डू को अंडे का इंतजाम किया था। वाह भाई क्या ट्विस्ट है। अब तक बोनस एपिसोड की रिलीज डेट नहीं बताई गई है, बस इतना ही पता चला है कि इस महीने आने वाला है। मतलब पैनी नजर रखो भाई लोग। वैसे मिर्जापुर का पहला सीजन दो हज़ार अठारह में आया था, दूसरा दो हज़ार बीस में और तीसरे के लिए चार साल का इंतजार करना पड़ा। पहले दो सीजन ने धमाल मचाया था, लेकिन तीसरा उतना नहीं चला। अब देखना ये है कि ये बोनस एपिसोड कितना धूम मचाएगा। गुड्डू भैया का ये वीडियो आते ही फैंस में बवाल मच गया है। हर कोई कयास लगा रहा है कि मुन्ना वापस आ रहा है। अगर सच में ऐसा हो गया तो चौथे सीजन के लिए एक्साइटमेंट और बढ़ जाएगी। तो बस तैयार रहिए क्योंकि मिर्जापुर में कुछ बड़ा होने वाला है। तो दोस्तों ये थी हमारी मिर्जापुर की ताज़ा अपडेट। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ठोक देना और चैनल को सब्सक्राइब कर लो ताकि कोई भी नई अपडेट आप मिस ना कर सको। तब तक के लिए गुड्डू भैया स्टाइल में कहते हैं, भौकाल मचाए रखो।